जय हिंद, welcome to today exam classes. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम Rajasthan gk के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर याद करने वाले हैं, जो आपके रीट भर्ती परीक्षा के एग्जाम में बार बार रिपीट होने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं। अगर दोस्तों आप भी reet 2022 की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और इन सभी राजस्थान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को जरूर याद करें, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन हैं जो आपके reet 2022 के नए पैटर्न पर आधारित हैं, इसलिए इन सभी क्वेश्चनों को आप जरूर याद करें। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन पहला क्वेश्चन है, राजस्थान की कितने प्रतिशत जनसंख्या कृषि और सहायक गतिविधियों पर निर्भर हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी राजस्थान की बासठ प्रतिशत जनसंख्या है जो कृषि और सहायक गतिविधियों पर निर्भर हैं। अगला दूसरा क्वेश्चन है, गोडवाड प्रदेश राजस्थान के किस वृत्त भू आकृति विभाग का भाग है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी गोडवाड प्रदेश है जो पश्चिमी शुष्क प्रदेश वृत्त भू आकृति विभाग का भाग है। किस प्रदेश का भाग है गोडवाड प्रदेश? पश्चिमी शुष्क प्रदेश का। अगला नेक्स्ट तीसरा क्वेश्चन है, राजस्थान के किस क्षेत्र में विंध्य पठार का विस्तार है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, यानी दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र में राजस्थान में विंध्य पठार का विस्तार है। किस क्षेत्र में विंध्य पठार का विस्तार? दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र में। अगला नेक्स्ट चौथा क्वेश्चन है, राजस्थान के किस प्रदेश में बीहड़ प्रदेश मिलते हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी चंबल के बेसिन में राजस्थान में बीहड़ में देखने को मिलते हैं। बीहड़ किस क्षेत्र में मिलते हैं? चंबल बेसिन के प्रदेश में। नेक्स्ट अगला पांचवा क्वेश्चन है, राजस्थान की पाकिस्तान से लगी सीमा की लंबाई कितनी है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी एक हज़ार सत्तर किलोमीटर की सीमा है जो राजस्थान की पाकिस्तान देश के साथ लगती हैं। कितनी लगती हैं? एक हज़ार सत्तर किलोमीटर जो राजस्थान की सीमा पाकिस्तान देश के सीमा के साथ लगती हैं। अगला छठा क्वेश्चन है, राजस्थान की सबसे कम सीमा किस राज्य की सीमा से लगती है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, यानी राजस्थान की सबसे कम सीमा है वो पंजाब राज्य की सीमा से लगती है। पंजाब के साथ राजस्थान की उनानबे किलोमीटर की सीमा लगती है, जबकि सबसे अधिक सीमा है वो मध्य प्रदेश राज्य के साथ लगती है, जो सोलह सौ किलोमीटर तक की सीमा है वो राजस्थान की मध्य प्रदेश राज्य के साथ लगती हैं, और सबसे कम है वो पंजाब राज्य के साथ उनासी किलोमीटर तक की सीमा लगती हैं। अगला नेक्स्ट सातवां क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन में अउवा में ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट की हत्या की गई है। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी अठारह सौ सत्तावन में अउवा में captain Monk Mason British political agent था जिनकी हत्या कर दी गई थी। किस पॉलिटिक्स एजेंट की? वो था British political agent captain Monk Mason.
अगला नेक्स्ट आठवां क्वेश्चन है, लॉर्ड हेस्टिंग्स संधि स्वीकार करने वाला प्रथम राजधानी राज्य था। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी करौली प्रथम राजधानी राज्य था जो लॉर्ड हेस्टिंग्स संधि को स्वीकार करने वाला प्रथम रियासत या राज्य था। कौन सा? करौली रियासत व राज्य थी। अगला नेक्स्ट नौवां क्वेश्चन है, बीसलपुर बांध किस नदी पर स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी बीसलपुर बांध है जो टोंक जिले में बनास नदी पर स्थित है। कहाँ पर है? टोंक जिले में और बनास नदी पर। और दोस्तों आपको बता दें कि ये बीसलपुर बांध है जो राजस्थान की सबसे बड़ी पेयजल परियोजना भी है। नेक्स्ट अगला दसवां क्वेश्चन है, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी एवं शहीद सागरमल गोपा कहाँ के निवासी थे? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी सागरमल गोपा हैं जो जैसलमेर जिले के निवासी थे, जो एक स्वतंत्रता संग्राम सेनानी और शहीद होने वाले थे। जो कहाँ के निवासी थे सागरमल गोपा? जैसलमेर के निवासी थे। अगला नेक्स्ट ग्यारहवा क्वेश्चन है, हरित राजस्थान कार्यक्रम का संबंध किससे है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी हरित राजस्थान कार्यक्रम का संबंध है वो वृक्षारोपण से है। अगला नेक्स्ट बारहवां क्वेश्चन है, वीर भगत समाज किसने स्थापित किया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी विजय सिंह पथिक है जिन्होंने वीर भगत समाज को स्थापित किया था। किसने किया था वीर भगत समाज को स्थापित? विजय सिंह पथिक ने। अगला नेक्स्ट तेरहवां क्वेश्चन है, मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसके द्वारा की गई है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना है वो माणिक्य लाल वर्मा के द्वारा स्थापित की गई है। किसके द्वारा मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना की गई है? माणिक्य लाल वर्मा के द्वारा। नेक्स्ट अगला चौदहवां क्वेश्चन है, अभिलेखित वन क्षेत्र की दृष्टि से राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी अभिलेखित वन क्षेत्र की दृष्टि में राजस्थान का देश में पंद्रहवां स्थान है। कौन सा स्थान है अभिलेखित वन क्षेत्र की दृष्टि में राजस्थान का स्थान? पंद्रहवां स्थान है, जो वन विभाग रिपोर्ट 2020 और इक्कीस के अनुसार। अगला नेक्स्ट पंद्रहवां क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य का प्रथम जैविक उद्यान कौन सा है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी नाहरगढ़ अभ्यारण्य है जो राजस्थान राज्य का प्रथम जैविक उद्यान है। और नाहरगढ़ नाहरगढ़ अभ्यारण्य है जो जयपुर में स्थित है। कहाँ पर है? जयपुर में, जिसको साल 1980 में स्थापित किया गया था।
नेक्स्ट अगला सोलहवां क्वेश्चन है, कितने रजवाड़ा व राज्यों के एकीकरण से राजस्थान राज्य बना है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी उन्नीस रजवाड़ा व राज्यों के एकीकरण से राजस्थान राज्य है वो एक पूर्ण राज्य बना था। और पूर्ण राज्य राजस्थान है वो एक नवंबर 1956 को बना था, जो सात चरणों में राजस्थान का एकीकरण पूरा हुआ था। अगला नेक्स्ट सत्रहवां क्वेश्चन है, राजस्थान में राजनीतिक चेतना को सर्वप्रथम जन्म देने वाले थे। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी अर्जुन लाल सेठी हैं, जो राजस्थान में राजनीतिक चेतना को सर्वप्रथम जन्म देने वाले थे। कौन थे राजनीतिक चेतना को जन्म देने वाले? अर्जुन लाल सेठी। नेक्स्ट अगला अठारहवां क्वेश्चन है, केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान कहाँ स्थित हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी बीसवाल बीकानेर में हैं, जो केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान स्थित हैं। कहाँ पर? बीसवाल बीकानेर में, जिसकी स्थापना है साल उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी। यानी केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान की स्थापना है वो कब हुई थी? साल उन्नीस सौ तिरानवे में, जो बीसवाल बीकानेर में स्थित हैं। नेक्स्ट उन्नीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी नसीराबाद सावनी से राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत हुई थी। कहाँ से हुई थी राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन विद्रोह की शुरुआत? नसीराबाद सावनी से। नेक्स्ट अगला बीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में पत्रकारिता के भीष्म पितामह हैं। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी पंडित झाबरमल शर्मा हैं, जो राजस्थान में पत्रकारिता के भीष्म पितामह कहे जाते हैं। कौन कहा जाते हैं पत्रकारिता के भीष्म पितामह? वो कहते हैं पंडित झाबरमल शर्मा। अगला नेक्स्ट इक्कीसवां क्वेश्चन है, व्रत राजस्थान का प्रधानमंत्री था। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी व्रत राजस्थान का प्रथम प्रधानमंत्री हैं जो हीरालाल शास्त्री थे। अगला नेक्स्ट बाईसवां क्वेश्चन है, निम्न में से राजस्थान का सबसे पुराना पशु मेला कौन सा है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी तिलवाड़ा का पशु मेला है, जो राजस्थान का सबसे पुराना पशु मेला है। और तिलवाड़ा के पशु मेला को मल्लीनाथ जी के पशु मेला के नाम से भी जाना जाता है, जो तिलवाड़ा तहसील बाड़मेर में आयोजित होता है। किस जिले में होता है तिलवाड़ा का पशु मेला? बाड़मेर जिले में, जो राजस्थान का सबसे पुराना पशु मेला है। और राजस्थान के सबसे ज़्यादा पशु मेला है वो नागौर जिले में राजस्थान सरकार द्वारा आयोजित किए जाते हैं। अगला नेक्स्ट तेईसवां क्वेश्चन है, राज प्रमुख के पद को राज्यपाल का पद नाम कब दिया गया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी साल 1956 में राजस्थान के राज प्रमुख का पद है जिसे राज्यपाल का नाम है वो 1956 में दिया था।
नेक्स्ट अगला चौबीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान एकीकरण के सप्तम चरण में किन क्षेत्रों को सम्मिलित किया गया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी अजमेर तथा आबू को राजस्थान के एकीकरण सप्तम चरण में सम्मिलित किया गया था। किस को? अजमेर और आबू को, जो राजस्थान के अंतिम सप्तम चरण में इन क्षेत्रों को सम्मिलित किया गया था। नेक्स्ट अगला पच्चीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में सती प्रथा सर्वप्रथम कन्या वध रोकने का प्रयास किसने किया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है सी यानी जयपुर में राजस्थान में सती प्रथा और सर्वप्रथम कन्या वध रोकने का प्रयास किया गया था। कहाँ पर? जयपुर में। नेक्स्ट अगला छब्बीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान के लिम्बाराम ने किस खेल में अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त की है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी तीरंदाजी में राजस्थान के लिम्बाराम हैं जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय खेल में ख्याति प्राप्त की थी। किस खेल में? तीरंदाजी खेल में। अगला सत्ताईसवां क्वेश्चन है, राजस्थान सरकार ने खेल रत्न पुरस्कार की स्थापना कब की थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी साल उन्नीस सौ चौरानवे में राजस्थान सरकार ने खेल रत्न पुरस्कार की स्थापना की थी। अगला अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में अर्जुन पुरस्कार के सम्मान में कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी राजस्थान में अर्जुन पुरस्कार के सम्मान में महाराणा प्रताप पुरस्कार दिया जाता है। अगला नेक्स्ट उनतीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में खेलों के विकास के लिए नेहरू युवा केंद्र की स्थापना कब हुई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी चौदह नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर में राजस्थान में खेलों के विकास के लिए नेहरू युवा केंद्र की स्थापना हुई थी। कब हुई थी नेहरू युवा केंद्र की स्थापना? चौदह नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर को। अगला तीसवां क्वेश्चन है, सिकंदर महान के अकबरण आक्रमण के कारण पंजाब से राजस्थान में स्थानांतरित करने वाली जातियां कौन सी थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी सीवी, अर्जुनियान या यदेई और मालव, ये चारों जातियां थी जो सिकंदर महान के आक्रमण के कारण पंजाब से राजस्थान में स्थानांतरित हो गई थी। अगला नेक्स्ट इकतीसवां क्वेश्चन है, मृत्यु के तीसरे दिन हड्डियों को इकट्ठा किया जाता है, इस क्रिया को क्या कहते हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी मृत्यु के तीसरे दिन जो हड्डियां इकट्ठी की जाती हैं, जिस प्रक्रिया को राजस्थान में फूल चुनना कहते हैं। अगला नेक्स्ट बत्तीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान के लोक देवता में सबसे छोटी फड़ किसकी है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी पाबूजी की फड़ हैं जो सबसे छोटी फड़ मानी जाती हैं, जबकि सबसे बड़ी फड़ है वो देवनारायण जी की मानी जाती हैं।
अगला नेक्स्ट तैंतीसवां क्वेश्चन है, भीलों को छेड़ा फाड़ना क्या है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी भील जनजाति में जो छेड़ा फाड़ना है तलाक कहता है, यानी तलाक जो भीलों की जनजाति में दिया जाता है जिसको स्थानीय भाषा में छेड़ा फाड़ना कहा जाता है। अगला नेक्स्ट चौंतीसवां क्वेश्चन है, 18 जून 1576 में कौन सा प्रसिद्ध युद्ध लड़ा गया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी हल्दी घाटी का युद्ध है जो 18 जून 1576 में लड़ा गया था। नेक्स्ट अगला पैंतीसवां क्वेश्चन है, अरावली श्रेणी की दूसरी अधिकतम ऊंचाई चोटी कौन सी है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी अरावली श्रेणी की जो दूसरी सबसे अधिकतम ऊंचाई की चोटी है वो शेर चोटी है। और दोस्तों शेर चोटी की ऊंचाई कितनी है वो आप कमेंट में लिखकर जरूर बताइए।